और इस अगर बत्ती को जो है वो यह अंकल जी बना है तो अंकल जी कितना दिन लगा था इसको बनाने में इसको छे महिना लगा है बनाने में अच्छा और एक महिना तक यह जलेगा है है हेलो दोस्तों आप सभी को स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में दोस्तों यहां पे देख सकते हैं प्रभू स्री राम चंद्र जी का भव्य परतिमा बनाया गया है और अभी हमें नेशनल हाइवे पे और दोस्तों यहां से जो प यह प्रतिमा है जो की नेशनल हाइवे पे है और यहां से इस तरफ दोस्तों अभी हलका साही आगे चलेंगे तो जो गुजरात से 108 फीट बरा जो अगरवत्ती आया है उस अगरवत्ती को दिखाएंगे साथ ही उसके बारे में पूरा जानकारी देंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट और आप सभी को दिखाते हैं उस 108 फुट बरा अगरवत्ती को तो दोस्तों पीछे स्री राम चंद्र जी का भवे मुर्ती बना हुआ था और यहां पे देख सकते हैं मासीता का बना हुआ है और दोस्तों यहां से हलका सा आगे इस तरफ जा रह तो दोस्तों फाइलली इसी हाइवे से लगवक वहां से 500-700 मीटर दूरी पर आये हैं तो दोस्तों हम अभी पहुच गये हैं यहां बस से स्टेंड है और यहां पर आयोध्या बस स्टेंड है और इसी के अंदर में चलेंगे तो वो जो अगरवत्ती है वो देखने को मिल जा अगरवत्ती के पास यहां पर देख सकते हैं यहां पर आगे से जलाया गया है है और ये इसका तीशे का भाग है और दोस्तों चलिए आपको लज्दीक से दिखाते हैं तो दोस्तों ये जो अगर्वत्ती है ये 108 फिट बारा अगर्वत्ती है जो कि आ दोस्तों गुजरात से आया हुआ है और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अभी दोस्तों ये जो है ये आयोत्या में पहुंच चुका है और यहां पर जलाया जा रहा है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर देख सकती है काफी सारे लोग है, जो इसको देखने के लिए यहाँ पर आते हैं और दोस्तों यह जो है आयोध्या राम मंदिर से तीं किलो मेटर दूर सबस्टेंड है जो न्यू बस एस्टेंट अध्या धाम है वहां पर इसको रखा गया है और इसकी लंबाई दिखा तो देखिए वहां तक है जो इसके है 108 फिट इसका लंबाई है और दोस्तों इसको काफी समय से पहले से जलाया जा रहा है चार पान दिन से जलाए और अभी बहुत कम जला है और ये काफी टाइम तक अभी तक जलने वाला है तो यहीं हो 108 फिट बड़ा अगर बत्ती है से जलाएँ दोस्तों यहां पर देख सकते हैं अगर वाती जल्ला आए उस तरफ पंखा भी लगा हुआ है और यहां पर देख सकते हैं और इसके राख को कुछ लोग अपने चंदन के रूप में लगाते हैं कि यहां कितने सारे लोग है जो आए हुए है और यह एक सो हाट मिन भरा है और इस अगर वत्नी को जो है वो यह एंकल जी बना है तो अंकल जी कितना दिल लगा था इसको बनाने में इसको छे महिना लगा है ठाइब हो कि इसको अगर बत्ती पुरा एक महीना जलेगा तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं जाप अगर बत्ती जलाया जा रहा है वहां पे सभी लोग बस लेगी नहीं करिख दोस्तों देख सकते हैं कुझी का पूरा मोहले